Students, myself Ankit sir and we welcome all of you on my YouTube channel Ganit Master. Students, today we discuss the course structure of CBSE class 9th and class 10th science subject. Students, आज हम डिस्कस करने वाले हैं CBSE board class ninth और क्लास टेंथ का course structure. Science subject में हमको क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, इन सब बारे में आज हम पता लगाएंगे। और साइंस और maths ये दोनों ही सब्जेक्ट क्लास नाइन्थ और टेंथ के जो हैं वो हमारे द्वारा पढ़ाए जाएंगे। जैसा कि कुछ बच्चे हमारे इस चैनल के माध्यम से जुड़े हुए हैं और वो क्लासेस को देख रहे हैं। यहाँ पर maths की प्लेलिस्ट दी हुई है। हिंदी मीडियम, यूपी बोर्ड और cbse बोर्ड दोनों maths क्लासेस चलाए जा रहे हैं और इसका प्लेलिस्ट भी बना हुआ है। हिंदी मीडियम का प्लेलिस्ट बना हुआ है और CBSE board class tenth mathematics, class ninth mathematics का भी प्लेलिस्ट बना हुआ है, जो क्लासें लगातार रन कर रही हैं। अगर आप लोग अभी तक हमारे इस चैनल से नहीं जुड़े हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करिए और वीडियोस को देखिए। अब हमारे इस चैनल पर science subject की भी क्लासेस स्टार्ट होनी है, जो कि आज से स्टार्ट हो जाएंगी। आज हम क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ के जो भी हैं कंटेंट, Syllabus, उनके बारे में पढ़ेंगे, अध्ययन करेंगे। तो देर ना करते हुए आइए स्टार्ट करते हैं CBSE class ninth और क्लास टेंथ science subject का course structure. स्टूडेंट्स, ये रहा हमारा science subject code number zero eight six, classes ninth और टेंथ, और सेशन जो है वो है टू थाउजेंड ट्वेंटी और टू थाउजेंड ट्वेंटी वन। तो आज हम इसी course structure के बारे में अध्ययन करेंगे और पढ़ेंगे, प्लानिंग करेंगे कि हमको किस प्रकार से क्लासेस को पढ़ना है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ में जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी है, उनकी जो बुक्स है वो एक ही बुक्स में दिया हुआ है। लेकिन हमको स्टडी इस प्रकार से करना है कि फिजिक्स को अलग, केमिस्ट्री को अलग और बायोलॉजी को अलग तरीके से हमको पढ़ना है। जो आपका प्रेजेंट Syllabus है, उसको सेवन थीम्स में, सेवन ब्रॉड थीम्स में बांटा गया है, जैसे food, materials, world of the living, how things work, moving things, people and ideas, natural phenomena and natural resources. इन्हीं थीम से हमको ये Syllabus Structure को पढ़ना है। देखते हैं CBSE class9 में जनरल इंस्ट्रक्शन हमको क्या-क्या देखना है। तो देखिए, जो पहला इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, there will be an annual examination based on the entire syllabus. तो एक आपका एनुअल एग्जामिनेशन होगा और एनुअल एग्जामिनेशन कितने मार्क्स का होगा? 80 मार्क्स का होगा। कितने मार्क्स का होगा? 80 मार्क्स का होगा। और 20 मार्क्स का जो आपका वेटेज रहेगा वो इंटरनल असेसमेंट का रहेगा। किसका रहेगा? इंटरनल असेसमेंट का। तो सबसे पहले हम इंटरनल असेसमेंट के बारे में ही देखते हैं कि इंटरनल असेसमेंट में हमको क्या-क्या पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। अब देखिए, स्कूल में जो होगा ये इंटरनल असेसमेंट होगा 5 मार्क्स के लिए। 5 मार्क्स में हमको क्या करना है, 3 पीरियाडिक टेस्ट आपके होंगे। क्या होंगे? 3 पीरियाडिक टेस्ट होंगे और उस, उस वो जो रहेगा वो 5 मार्क्स का रहेगा। और जो दूसरा 5 मार्क्स है वो आपका डाइवर्स मेथड ऑफ असेसमेंट, जैसे कि इसमें क्या हो सकता है, आपका शॉर्ट टेस्ट हो सकता है, ओरल टेस्ट हो सकता है, क्विज हो सकता है, कॉन्सेप्ट हो सकता है, project, poster, presentation, inquiry, scientific investigation, ये सब हो सकते हैं। और इन सब के जो मार्क्स रहेंगे वो 5 मार्क्स के रहेंगे। इस प्रकार आपके 5 प्लस 5 10 मार्क्स हो गए। आगे अब देखते हैं जो प्रैक्टिकल वर्क रहेगा वो आपके 10 मार्क्स के रहेंगे। प्रैक्टिकल वर्क में देखिए लैब वर्क ये 5 मार्क्स का रहेगा साइंस में, और पोर्टफोलियो जो आप तैयार करेंगे वो 5 मार्क का रहेगा। इस प्रकार जो इंटरनल असेसमेंट रहेगा वो आपका 20 मार्क्स का रहेगा। अब जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है science course structure CBSE class9, और ये किस सेशन के लिए रहेगा, ये आपका रहेगा 2020 और 2021 के लिए रहेगा। अब देखिए इसको कितने सेशन में बांटा गया है, आपका कितना यूनिट है, कैसे हमको इसको पूरे course structure को पढ़ना है। अब देखिए अगर हम यूनिट की बात करें तो 1 2 3 4 5, 5 यूनिट्स में हमको इसको पढ़ना है। कितने यूनिट्स में पढ़ना है? 5 यूनिट्स में पढ़ना है। जो फर्स्ट यूनिट आपका रहेगा वो matter, its nature and behaviour रहेगा। क्या रहेगा? Matter, its nature and behaviour रहेगा। और जो हमारा सेकंड यूनिट रहेगा वो रहेगा ऑर्गेनाइजेशन द लिविंग वर्ल्ड। क्या रहेगा? ऑर्गेनाइजेशन द लिविंग वर्ल्ड। और जो थर्ड रहेगा वो मोशन फोर्स एंड वर्क रहेगा। फिफ्थ रहेगा आवर एनवायरनमेंट। फिफ्थ रहेगा फूड। क्या रहेगा? फूड रहेगा। अब देखिए हमको कौन कौन से चैप्टर इसमें पढ़ने हैं। तो अगर हम बात करें मैटर में, किसमें? मैटर में जो यूनिट वन रहेगा उसमें हमको पूरा का पूरा केमिस्ट्री पढ़ना है। क्या पढ़ना है? पूरा का पूरा इसमें केमिस्ट्री आपको पढ़ना है। अब देखिए यूनिट वन जो हमारा रहेगा मैटर, मैटर में हमको केमिस्ट्री के one two four, four chapter total पढ़ने हैं। कितने चैप्टर पढ़ने हैं? फोर चैप्टर पढ़ने हैं। इसमें जो रहेगा मैटर इन आवर सराउंडिंग्स, हमारे आसपास के पदार्थ। सेकेंड चैप्टर रहेगा is matter around us pure, क्या हमारे आसपास के जो पदार्थ हैं वो शुद्ध हैं। और जो रहेगा third chapter atoms and molecules, और फोर्थ चैप्टर रहेगा स्ट्रक्चर ऑफ द एटम्स, परमाणु एवं अणु और परमाणु की संरचना। तो ये पूरा का पूरा केमिस्ट्री वाला पार्ट हो गया जिसको हमको पढ़ना है। और केमिस्ट्री वाले पार्ट में 23 मार्क्स, ध्यान दीजिएगा इस पार्ट से 23 मार्क्स के क्वेश्चन एग्जाम्स में, एनुअल एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। और लगभग इसको हमको 50 लेक्चर पढ़ने हैं। कितने लेक्चर पढ़ने हैं? 50 लेक्चर में हमारा केमिस्ट्री का जो पार्ट रहेगा वो कंप्लीट हो जाएगा। जो सेकेंड यूनिट रहेगा वो रहेगा organisation in the living world, और इसमें देखिए चैप्टर फाइव, सिक्स और सेवन पूरा का पूरा बायोलॉजी इसमें पढ़ना है। और बायोलॉजी में जो चैप्टर रहेंगे वो fundamental unit of life, fifth chapter, six chapter tissues रहेगा, सेवन चैप्टर आपका डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म रहेगा। अगर हम इसको अगर हिंदी में बोलें तो structure the fundamental unit of life ये रहेगा जीवन की मौलिक इकाई, टिश्यूज यानी ऊतक, डाइवर्सिटी इन लिविंग ऑर्गेनिज्म यानी जीवों की विविधता। और ये पूरा का पूरा ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा और फोर्टी फाइव लेक्चर में इसको हमको पढ़ना है। थर्ड यूनिट जो रहेगा वो आपका रहेगा मोशन फोर्स एंड वर्क, और इसका जो चैप्टर रहेगा वो रहेगा चैप्टर एट से चैप्टर ट्वेल्व तक, और लगभग इसमें फिजिक्स के सारे चैप्टर कंप्लीट हो जाते हैं। और इसकी जो मार्किंग रहेगी वो ट्वेंटी सेवन नंबर का रहेगा और सिक्सटी लेक्चर इसको हमको पढ़ने हैं। अब इसमें देखिए थर्ड वाले में कितने चैप्टर, कौन-कौन से चैप्टर हमको पढ़ने हैं। तो अगर चैप्टर की बात करें तो सबसे पहले तो आपका चैप्टर मोशन हो, हो जाएगा। मोशन के बाद में force and law of motion हो जाएगा।
और जो चैप्टर रहेगा टेन वो रहेगा ग्रेविटेशन, इलेवन रहेगा वर्क एंड एनर्जी और ट्वेल्व रहेगा साउंड। इस प्रकार हमको क्या-क्या पढ़ना है, मोशन पढ़ना है, force and laws of motion पढ़ने हैं, ग्रेविटेशन पढ़ना है, work and energy and sound पढ़ना है। तो ये रहा हमारा थर्ड यूनिट जिसमें 27 मार्क्स पूछा जाएगा। अब देखिए जो फोर्थ यूनिट है वो हमारा है आवर एनवायरनमेंट, और एनवायरनमेंट्स में जो है ये रहेगा चैप्टर नंबर थर्टीन और फोर्टीन। कौन सा चैप्टर रहेगा? Chapter number thirteen why do we fall ill और फोर्टीन नेचुरल रिसोर्सेस। ये छः मार्क्स के पूछे जाएंगे, सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन इसमें से आएगा और फिफ्टीन लेक्चर लगेंगे इसको कंप्लीट करते हुए। अब जो लास्ट यूनिट की बात करें तो लास्ट यूनिट हमारा है फूड एंड फूड प्रोडक्शन, और ये रहेगा चैप्टर नंबर फिफ्टीन जो कि आपका चैप्टर नेम है इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेस, खाद्य संसाधनों में कैसे सुधार करेंगे, और फोर नंबर के क्वेश्चन इसमें से पूछे जाएंगे और टेन लेक्चर लगेंगे इसको हमको पढ़ते हुए। इस प्रकार हमने देखा कि जो क्लास नाइन्थ का course structure है उसमें कुल मिला के अस्सी मार्क्स का हमारा जो रहेगा वो क्वेश्चन पूछा जाएगा और वन एट्टी लेक्चर इसको लगेंगे। वन एट्टी लेक्चर में हम इसको पूरा course structure को कंप्लीट करेंगे। अब आइए बात करते हैं हम CBSE class tenth के बारे में। अब आप लोग देखेंगे science course structure CBSE class tenth. इसको देखिए कितने यूनिट में बांटा गया है, ये भी कुल मिला के फाइव यूनिट में इसको बांटा गया है। फाइव यूनिट में इसको हमको पढ़ना है। फाइव यूनिट में जो फर्स्ट यूनिट हमारा रहेगा वो फर्स्ट यूनिट रहेगा chemical substances, nature and behaviour. इस पार्ट में पूरा का पूरा हमको चैप्टर वन से फाइव तक केमिस्ट्री पढ़ना है। चैप्टर वन क्या है आपका chemical reaction and equations. Chapter two है acid base and salt. Chapter three है metal and non metal. Chapter four रहेगा carbon and its compound. Chapter five रहेगा पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स। तो ये रहा आपका केमिस्ट्री वाला पार्ट जो कि 25 मार्क्स के पूछे जाएंगे और इसको 55 लेक्चर में हम लोग कंप्लीट करेंगे। जो सेकेंड यूनिट रहेगा वो आपका रहेगा वर्ल्ड ऑफ लिविंग। इसमें पूरा का पूरा बायोलॉजी पूछा जाएगा जो कि चैप्टर नंबर सिक्स से और चैप्टर नंबर नाइन तक है। Chapter number six life process, chapter number seven control and coordination, Eight chapter how does organism reproduce, chapter number nine heredity and evolution. तो ये 23 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे CBSE बोर्ड एग्जाम में और 50 लेक्चर में इसको हमको पढ़ना है। यूनिट थ्री आपका रहेगा नेचुरल फिनोमिना, और नेचुरल फिनोमिना में चैप्टर टेन और इलेवन पढ़ने हैं, जो कि आपका लाइट और आई वाला चैप्टर रहेगा। ये फिजिक्स का पोर्शन होगा। इसमें से ट्वेल्व नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ट्वेंटी थ्री लेक्चर में इसको कंप्लीट करना है। अब देखिए आपका फोर्थ यूनिट क्या रहेगा। फोर्थ यूनिट रहेगा effect of currents, chapter twelve और थर्टीन, जो कि फिजिक्स का ही चैप्टर है, करंट और मैग्नेटिक इफेक्ट। और ये थर्टीन नंबर के पूछे गए, थर्टीन मार्क्स का ये रहेगा, थर्टी टू लेक्चर में इसको हमको कंप्लीट करना है। यूनिट फाइव जो लास्ट यूनिट रहेगा ये है natural resources, chapter number fourteen, fifteen, sixteen, energy, environment और नेचुरल रिसोर्सेज, ये थ्री चैप्टर हमको यूनिट फाइव में पढ़ने हैं। और सेवन मार्क्स के क्वेश्चन इसमें से पूछे जाएंगे और ट्वेंटी लेक्चर में इसको हमको कंप्लीट करना है। इस प्रकार अगर हम देखें तो एट्टी मार्क्स का ये क्लास टेंथ का है जो पेपर होगा CBSE बोर्ड का वो होगा, ट्वेंटी नंबर का आपका इंटरनल असेसमेंट होगा और जो इसको हमको टोटल लेक्चर पढ़ने हैं ये वन एट्टी लेक्चर हमको टोटल पढ़ने हैं और वन एट्टी लेक्चर हमारे द्वारा इस चैनल पर अपलोड किया जाएगा। स्टूडेंट्स, ये रहा क्लास टेंथ का course structure, class9 का course structure science subject का। अब जो हमारा रहेगा इन सारे चैप्टर्स और यूनिट्स को कैसे पढ़ना है तो आप हमारे इस चैनल के माध्यम से आप पढ़ेंगे। आप सभी लोगों को, जितने भी छात्र, जितने भी स्टूडेंट्स हमसे जुड़े हुए हैं, maths और साइंस के सारे लेक्चर इसी चैनल पर अपलोड किए जाएंगे, लाइव क्लासेस भी होंगी और आप लोग को कोई दिक्कत नहीं होगी। आप लोग अच्छे से पढ़िए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, घर पर रहिए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करिए। और अब हमारा जो स्टार्ट होगा वो साइंस के लेक्चर अपलोड होना शुरू हो जाएंगे। और फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर वन के साथ में, जो कि हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे नाइन्थ और टेंथ क्लास का फिजिक्स। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, गुड बाय, टेक केयर।